दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज फटाफट जीके में हम देखने वाले हैं टॉप 27 क्वेश्चन आंसर्स, जो कि परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे। तो पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। 27 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। फटाफट जीके की वीडियो रेगुलर आती है only top study YouTube channel पर। दोस्तों रात में 9 बजे टाइम नोट कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। पहला क्वेश्चन है, एलिसा जांच किस रोग की पहचान करती है? जल्दी से आंसर बताइए, अगर आपको आंसर पता है तो बहुत ही अच्छी बात है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा दोस्तों। राइट आंसर रहेगा एलिसा जांच जो होती है दोस्तों वो होती है एड्स की आ, के लिए, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर, पहले क्वेश्चन का सही उत्तर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? सर्वप्रथम जीवाणु का जो पता लगाया था वो लगाया था ल्यूवेन हॉक ने, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है, जब एक ठोस वस्तु को पानी में डुबोया जाता है तो उसके भार में हास्य होता है, यह ह्रास कितना होता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा विस्थापित पानी के भार के बराबर, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए राइट आंसर, तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, जब गर्म पानी को मोटे कांच के गिलास के ऊपर छिड़का जाता है तो वह टूट जाता है, इसका क्या कारण है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा अचानक ही गिलास विस्तारित हो जाता है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए राइट आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर का right answer is A. Question number five है, प्रेशर कुकर में भोजन तेजी से पकता है क्योंकि वायु दाब में वृद्धि दोस्तों क्वथनांक को बढ़ा देती है, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे जाने से पहले 6000 क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं ली है तो ये ऑफर बहुत ही जल्द खत्म होने वाला है, जिसमें आपको 6000 क्वेश्चन आंसर्स तो मिलेंगे ही, साथ ही साथ दोस्तों स्टैटिक जीके की एक फ्री PDF भी मिलने वाली है, साथ ही साथ 1600 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स भी मिलेंगे। 2023 की करंट अफेयर होगी सिक्स महीने की। तो प्यारे दोस्तों बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली है और बाकी की ये सारी चीज़ें तो आपको मिलेंगी ही, जैसे कि history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, ये सब मिलने वाला है मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में। इस PDF का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है, या फिर आप हमें व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके भी आप इस PDF को ले सकते हैं। प्यारे दोस्तों ये PDF मास्टर PDF है, किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी के लिए आप इस PDF को पढ़ सकते हैं। जैसे लूसेंट को पढ़ते हैं बच्चे, जैसे और बहुत सारी बुक को पढ़ते हैं, वैसे आप इसको पढ़िए और किसी चीज़ की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। व्हाट्सएप नंबर आपको हमने यहाँ पे हर एक स्लाइड में दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, ड्यूस शब्द किस खेल से संबंधित है?
दोस्तों राइट आंसर रहेगा टेनिस खेल से संबंधित, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है, विटामिन के की कमी के कारण हो सकता है। विटामिन के की कमी के कारण दोस्तों क्या होता है? देखिए शल्य क्रिया उपरांत रक्तस्राव, यानी कि राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है। आठवां क्वेश्चन है, डॉक्टरों के थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया? राइट आंसर रहेगा दोस्तों फ़ारेनहाइट ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, मिड डे मील योजना की शुरुआत कब की गई थी? दोस्तों मिड डे मील योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो राइट आंसर इज 1995 ईस्वी में, तो डी राइट आंसर रहेगा नौवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दसवां क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र वाला देश कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र वाला देश कौन सा है? तो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? भारत रहेगा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर दस का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, एक प्रकाश वर्ष कितनी दूरी होती है? प्यारे दोस्तों एक प्रकाश वर्ष कितनी दूरी होती है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? 9.46 मल्टीप्लाई टेन की पावर 12 किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी याद रखना है भाई। बारहवां क्वेश्चन है, ल्यूमेन किसका मात्रक है? और प्यारे दोस्तों अगर आप लोग फटाफट GK की सारी वीडियोस देखना चाहते हैं, सारी वीडियोस एक साथ देखना चाहते हैं, तो आप यूट्यूब पर सर्च करना Only Top Study Fatafat GK Playlist, ये आपको सारी वीडियोस दिखा देगा, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहाँ पर भी प्लेलिस्ट का लिंक है। दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? ज्योति फ्लेक्स, यानी कि राइट आंसर इज बी. तेरहवां क्वेश्चन है, छियासीवां संविधान संशोधन कब हुआ था? दोस्तों छियासीवां जो संविधान संशोधन है वो कब हुआ था? तो राइट आंसर रहेगा 2002 ईस्वी में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा तेरहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 14 है, आत्मघाती थैली किसे कहा जाता है? आत्मघाती थैली किसे कहा जाता है दोस्तों? राइट आंसर रहेगा लाइसोसोम को, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा 14 क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको जरूर याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 15 है, घड़ी में चाबी देने पर कौन सी ऊर्जा संग्रहित होती है?
स्थित ऊर्जा यानी कि राइट आंसर इज सी, ये आपको याद रखना है। सोलवा क्वेश्चन है, सभी गैसें शून्य आयतन घेरती है जब तापक्रम होता है। माइनस के 273 डिग्री सेल्सियस जब होता है दोस्तों, तो राइट आंसर डी हो जाएगा सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। सत्रहवां क्वेश्चन है, लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है। लाल लिटमस पत्र को दोस्तों नीला कर देता है तो क्षार यानी कि राइट आंसर इज बी, तो सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, चीन की मुद्रा क्या है? चीन की मुद्रा क्या है दोस्तों? तो राइट आंसर इज युआन यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। उन्नीसवां क्वेश्चन है, ढाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों राइट आंसर रहेगा कुतुबुद्दीन ऐबक ने, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। बीसवां क्वेश्चन है, इंसुलिन का रसाव कहाँ से होता है? दोस्तों अग्नाशय से, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। देखिए इंसुलिन है एक प्रकार का, वीडियो पसंद आए तो भाई लाइक भी करते रहा करें। इंसुलिन एक प्रकार का दोस्तों हार्मोन है, तो राइट आंसर सी हो जाएगा इक्कीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बर्तन बनाने में प्रयुक्त जर्मन सिल्वर किसका मिश्रण होता है? दोस्तों कॉपर यानी कि सी यू प्लस जिंक यानी कि जेड एन, ठीक है, निकल यानी कि एन, तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, फोटोग्राफी में उपयोगी तत्व है। सिल्वर ब्रोमाइड, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों। चौबीसवां क्वेश्चन है, रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का क्या कार्य है? रेफ्रिजरेटर में दोस्तों थर्मोस्टेट का क्या कार्य है? तो राइट आंसर रहेगा समान तापमान बनाए रखना, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा चौबीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, बाबर मूल रूप से कहाँ का शासक था?
बाबर मूल रूप से दोस्तों कहाँ का शासक था? तो राइट आंसर इज फरगना का, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा पच्चीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। छब्बीसवां क्वेश्चन है, किसने ऐसे बाग बगीचे जिसमें बहता पानी हो के निर्माण की परंपरा की शुरुआत की थी? दोस्तों राइट आंसर रहेगा बाबर, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा छब्बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी आत्मकथा है? तुजुक ए बाबर, तुजुक ए बाबरी यानी कि बाबरनामा। तो राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा बीरबल की उपाधि किसे दी गई थी? एक दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा हो गया इसमें, तो कोई बात नहीं है, अच्छी बात है ये। महेश दास यानी कि दोस्तों डी राइट आंसर रहेगा अट्ठाईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह नारा किसने दिया था? दोस्तों ये नारा दिया था लोकमान्य तिलक जी ने, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा उनतीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। तो देखिए उनतीस में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों ने सही किए हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र वाला देश कौन सा है ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है इस वीडियो में, और ये क्वेश्चन अभी इसी वीडियो में कवर भी किया था। Only Top Study ऐप को नहीं डाउनलोड किया है तो अभी डाउनलोड कर लेना, क्योंकि यहाँ पर डेली Current Affairs की PDF, यूट्यूब फ्री PDF, कई फ्री PDF मिल जाएगी। और जो हमारी पेड PDF है दोस्तों, जिसमें 6000 क्वेश्चन आंसर्स हमने, 6000 भी नहीं, इसमें तो सात साढ़े सात हज़ार क्वेश्चन आंसर्स मिल जाएंगे आपको। कुछ क्वेश्चन आंसर्स हमारी तरफ से बिल्कुल फ्री रहते हैं, जैसे कि आपको history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, ये सब के लिए आपको पेड करना है। स्टैटिक GK की PDF हमारी फ्री रहेगी। साथ ही साथ दोस्तों 1600 जो Current Affairs अभी सिक्स मंथ की हमारी आई है लेटेस्ट PDF, वो भी आपको इसी में ही इंक्लूडेड फ्री मिल जाएगी। यानी कि बहुत ही ज़बरदस्त ऑफर है। प्राइस नहीं बढ़ाए हैं बट इसके साथ में PDF मैंने बढ़ा दी है। तो इन PDF को आप प्राप्त कर सकते हैं या तो हमारे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF को ले सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ऑन रखिए ताकि कोई वीडियो मिस ना हो। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।